Hello everyone, welcome back to my educational YouTube channel Commerce Knowledge Pool. मैं हूं प्रोफेसर दिशिता सेठिया और आज मैं 12th standard students of Maharashtra state board के लिए एक इम्पॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूं। जितने भी स्टूडेंट इस साल बोर्ड एग्जाम्स अपीयर होने वाले, उनके लिए वीडियो डेफिनेटली इम्पॉर्टेंट बनने वाला है। स्टूडेंट्स, आपने कहावत तो सुनी होगी, जो इंसान स्पीड से एक्शन लेता है वो हमेशा सक्सेसफुल बनता है, हाँ कि ना? अभी आप सोचते रहेंगे कि मैंने ये कहावत आपको क्यों सुनाई। स्टूडेंट्स, आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए सिर्फ 60 दिन बाकी है, that is only 60 days are left. और अगर आप अभी भी ये सोच रहे कि हम पढ़ाई करें कि नहीं, बाद में हो जाएगा, देखा जाएगा, सोचेंगे, तो डेफिनेटली आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो। क्योंकि अगर आपने अभी अपनी स्पीड तैयारी के लिए नहीं पकड़ी तो डेफिनेटली आप अपने एग्ज़ाम्स में टारगेट के अकॉर्डिंगली स्कोर नहीं कर पाएंगे। तो स्टूडेंट्स, आप तैयारी करना तो चाहते हो बट आपको ये समझ नहीं आ रहा है कि हम शुरू कहाँ से करें। तो स्टूडेंट्स, आज का वीडियो आपके लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट बनने वाला है। ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए जिसने अभी तक बुक को खोला ही नहीं है, उनके लिए भी इम्पॉर्टेंट है। ऐसे स्टूडेंट जिसने थोड़ा सा पढ़ाई तो शुरू की है, दैट इज़ एवरेज स्टूडेंट्स और बिलो एवरेज स्टूडेंट, और एक ऐसा स्टूडेंट जिसने पूरी तैयारी कर ली है बट उनको ये लग रहा है कि हम स्कोर कैसे करें। तो एक वीक स्टूडेंट, एक एवरेज स्टूडेंट और एक अबव एवरेज स्टूडेंट, सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी इम्पॉर्टेंट बनेगा। तो स्टूडेंट्स, वीडियो में अंत तक बने रहिए और अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगे तो प्लीज़ अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे complete package of subject OCM, that is organisation of commerce and management, जहाँ पे मैं आपके साथ शेयर करूँगी OCM paper pattern, how to pass, how to score and what is a strategy. ये सब कुछ एक वीक स्टूडेंट, एक एवरेज स्टूडेंट और अबव एवरेज स्टूडेंट सबके लिए एप्लीकेबल होगा। So let's begin with the most important video of subject OCM 12th standard. First of all, आपको ये समझना होगा कि आप कौन से कैटेगरी में आते हो। आप एक वीक स्टूडेंट हो जिसने अभी तक बुक को हाथ ही नहीं लगाया, या फिर एक ऐसे स्टूडेंट जिसने थोड़ा बहुत पढ़ाई की है बट उतना कॉन्फिडेंस नहीं है कि हम क्या स्कोर कर पाएंगे, या फिर आप एक अबव एवरेज स्टूडेंट हो। तो जो वीक स्टूडेंट या सभी के लिए स्कोरिंग, जिसको स्कोर करना है या जो स्टूडेंट ने अभी तक पढ़ाई शुरू नहीं की, उनके लिए पहले समझना होगा कि हम पढ़ाई स्टार्ट कैसे करें। और ये मैं सब्जेक्ट OCM का बता रही हूँ।
पहले आपके जो पेपर पैटर्न है उसके हिसाब से अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो क्वेश्चन नंबर 1 इज ऑब्जेक्टिव जो कैरी करता है 20 marks. Question number 2 explain the term and concept जो कैरी करता है 8 marks. Question number 3 case study जो कैरी करता है 6 marks and question number 4 distinguish between जो कैरी करता है 12 मार्क्स। तो जो भी मैंने येलो में लिखा है इसका मतलब ये होता है कि आपका जो टोटल कंप्लीट कंपलसरी आपके एग्जाम में जो आने वाला है वो क्वेश्चन नंबर 1 2 3 4 कितना मार्क्स कैरी कर रहा है, दैट इज 46। आपको अपने एग्जाम में पासिंग के लिए आउट ऑफ 80 कितना चाहिए, दैट इज 28। तो आपको पहले समझना होगा कि हम पास हो सकते हैं कि नहीं। डेफिनेटली स्टूडेंट अभी भी अगर आपने अभी तक आपने ओसी टेक्स्ट बुक को हाथ नहीं लगाया, एक भी चैप्टर नहीं पढ़ा, तो भी आप पास हो सकते हो। बट आपको समझना होगा कि किस तरह से पढ़ाई करनी है। तो क्वेश्चन नंबर 1 2 3 4 बस अगर आपने पूरे पेपर में से 4 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट किए तो भी आपका कितना स्कोर हो रहा है, 46। और अगर आपने परफेक्टली आंसर्स को नहीं लिखा तो जो मैंने ग्रीन में लिखा है वो मैंने मिनिमम मार्क्स लिखा है, एटलीस्ट कोई भी स्टूडेंट को इतना तो मिल ही सकता है। तो क्वेश्चन नंबर 1 20 मार्क्स में से आपके 10 ऑब्जेक्टिव्स रॉन्ग हुए तो आपको मिला सिर्फ 10 marks. Question number 2 explain the term 8 marks का है, आपके कुछ कंसेप्ट्स रॉन्ग थे या स्पेलिंग रॉन्ग था या सेंटेंस फॉर्मेशन रॉन्ग था, आपको याद नहीं आया तो आपको मिला 5 मार्क्स। केस स्टडी में आपको मिला 6 में से 4 मार्क्स एंड डिस्टिंग्विश में 12 में से 9 मार्क्स। तो कोई भी स्टूडेंट जो वीक, एवरेज या अबव एवरेज, जो वीक स्टूडेंट है अभी भी ये 4 क्वेश्चन के ऊपर मेहनत करता है तो 46 का तो वो अटेम्प्ट कर पाएगा। कुछ मिस्टेक्स होगा तो भी उसको 28 मार्क्स तो आ ही सकते हैं। मैंने आपको टोटल करके बताया। और जो एवरेज और अबव एवरेज स्टूडेंट है उसको अगर स्कोर करना है तो उसको ये 46 मार्क्स पूरा लाना होगा, तो डेफिनेटली उसका स्कोरिंग इंक्रीज होगा। तो आपको समझ में आ रहा है किस तरह से आपको पहले शुरुआत करनी है। द नेक्स्ट क्वेश्चन अराइज कि हम ये पढ़ तो लेंगे बट कहाँ से पढ़े, फ्रॉम वेयर टू स्टडी। तो यहाँ पे मैंने कुछ ऑप्शंस आपके सामने रखे, that is government text book, smart notes, digest और रिलायबल, और क्लास नोट्स और कॉलेज नोट्स। तो आपको डिसाइड करना है कि आपके लिए ईजी कौन सा है। तो एज पर माय सजेशन, मेरा सजेशन होगा कि हमेशा आपको गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक ही फॉलो करना है, क्योंकि आपने गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक फॉलो किया तो आपको एक क्लैरिटी मिलेगा और उस गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक से सिंपल कहीं पे भी नहीं है। तो you need to follow the government text book. पूरा एक्सप्लेनेशन अगर आप नहीं भी पढ़ सकते तो आपको थ्री थ्री लाइन्स ईच पॉइंट का पढ़ना है, तो आपके लिए सिंपल होगा। तो गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक को ही रेफर करना है, ये आपको डिसाइड करना है। और गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक के पीछे हर एक चैप्टर्स के ऑब्जेक्टिव्स कवर करने, हर एक चैप्टर के कंसेप्ट्स कवर करने, हर एक चैप्टर के केस स्टडी कवर करने एंड उसके बाद डिस्टिंग्विश करने। सो आपको ये क्लैरिटी मिला कि कहाँ से पढ़ना है, गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक में से।
नेक्स्ट वन, कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है जो आपको पढ़ने चाहिए, जिसको स्कोर करना है एक एवरेज स्टूडेंट और एक वीक स्टूडेंट। तो यहाँ पे मैंने 5 इंपॉर्टेंट चैप्टर्स लिखे out of 8, that is chapter 1, 4, 6, 7 and 8। अभी चैप्टर 1 कैरी करता है 5 मार्क्स कंपलसरी, चैप्टर 4 कैरी करता है 20 मार्क्स कंपलसरी, चैप्टर 6 कैरी करता है 7 मार्क्स कंपलसरी, चैप्टर 7 कैरी करता है 7 मार्क्स कंपलसरी एंड चैप्टर 8 कैरी करता है 15 मार्क्स कंपलसरी। तो अगर हमने सिर्फ 5 चैप्टर्स पढ़े, 8 को हमने पढ़ा ही नहीं, तो भी हमारा स्कोर बनता है 59। सो अराउंड 80 में से 60 मार्क्स का पेपर आप लिख पाएंगे। तो आपको ये क्लैरिटी मिलनी चाहिए। जो स्टूडेंट ज़्यादा स्कोर करना चाहता है उसको ये चैप्टर्स के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है। नेक्स्ट वन, कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट डिस्टिंग्विश होंगे जो आपको पेपर में 100% मिलेंगे, दैट इज़ चैप्टर 4, 5 एंड 7। चैप्टर 4 के 4 डिस्टिंग्विश है जो आपको पढ़ के ही जाना है, कोई भी स्टूडेंट हो वीक, एवरेज और अबव एवरेज, जिसके आपको 5 5 पॉइंट्स पढ़ने। सेकेंड चैप्टर 5 में 3 डिस्टिंग्विश आते हैं तो 4 प्लस 3 7 टोटल डिस्टिंग्विश, एंड चैप्टर 7 में एक डिस्टिंग्विश है district commission, state commission, national commission, वो भी हमेशा पेपर में आता है। तो अगर आप सिर्फ चैप्टर 4, 5, 7 के डिस्टिंग्विश पढ़ते हो तो आराम से आप पूरा 12 मार्क्स स्कोर कर पाएंगे। नाउ सबसे इम्पॉर्टेंट कि लॉन्ग क्वेश्चंस में क्या आएगा, तो लॉन्ग क्वेश्चन में कंपलसरी आपके पास ऑप्शंस होंगे चैप्टर 4, दैट इज़ एक बैंकिंग का क्वेश्चन हो सकता है या फिर इंश्योरेंस का क्वेश्चन हो सकता है, एंड उसके ऑप्शन में आपको क्वेश्चन हो सकता है फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग। तो आपको अगर लॉन्ग क्वेश्चन 8 मार्क्स स्कोर करना है तो आपको चैप्टर 4 के बैंकिंग इंश्योरेंस करके ही जाना है एंड उसके साथ फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग करना है। सो, अभी आपको एक क्लैरिटी मिलेगा। पहले objectives question number 1, 2, 3, 4 from text book, completely from text book जो भी एक्सरसाइज है वो कवर करो। उसके बाद आपको डिस्टिंग्विश पढ़ना है 4, 5, 7 का, एंड लास्ट में लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ना है फॉर चैप्टर 4 एंड चैप्टर 8। इस तरह से आपको एक आइडिया मिलेगा कि हम लोग का मैक्सिमम स्टडीज़ हो चुका है। इवन इसके अलावा भी कुछ शॉर्ट नोट्स है जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बैंक में आते हैं, उसका मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रही हूँ, जहाँ पे आपको paper pattern, important question bank, even some important objective bank मिल जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please like, share and subscribe. और अगर आपको नेक्स्ट वीडियो SP in ECONOMICS and BK का चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट में मेंशन कीजिए। So thank you all for your love and support.